नमस्कार वर्चो देखिए आज हम लोग एक नई टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं और यह जो है टॉपिक इसका नाम है एग्रोकेमिकल एंड देर एफेक्स हम लोग उने पिछली क्लास में पढ़ा था जो ग्री रिभुलुसन था तो ग्री रिभुलूसन में सेेंड़ार्फ वैराइटी जनरेट किया जिसें भारत में जो फाधर ऑफ ग्रिण रिभुलुसन कंसीडर किया जातें वो ये स्वामीनाथैं है एमे स्वामिनाथन और जब की पूरे विश्व लेबल पे एन ए बोर लॉग कंसीडर की जाते हैं नॉर्मन ए बोर लॉग जो युज किया तो अब देखिए उसके इफेक्ट क्या आते हैं वही आज हम लोग चक्छा करें देखिए अब आपने जैसे इन और इन फट्लाइजर युज किया इन और प्लांट्स है ठीक है तो अब यू जो प्लांट्स है इसमें आपने इनकी प्रोडक्टिविटी या यूज कर दिया ठीक है तो जब फट्लाइजर यूज करते हैं तो प्लांट की तो प्रोडक्टिविटी बढ़ती है लेकिन उसके अत्रिक्त जो मतलब नॉन टार्गेट आर्गनिजम होते हैं और वह हमारे मिट्टी के लिए काफी इंपोर्टेंट होते हैं जैसे कुछ जब डेड हो जाएंगे तो फिर हमारा एको सिस्टम जो स्वाल का इको सिस्टम है वह बैलेंस होगा नहीं वह बैलेंस नहीं होगा तो यहीं डिफिकल्टी आती है इस आर बायो मागनिफाइड इंदे तरिस जल और यह जो मतलब आपके पेस्टिसाइड होते हैं जैसे हम ए पिछली ग्लास में बात कर चुका है तो आपको ग्यात होगा कि यह एक्वूलेट होते हैं इस सक्सेसी ट्रॉफिकलेवर भी तो यह जो सब्स्टेंस होते हैं यह बायो मैगनिफाइड इन ट्रेस्टेल इको सिस्टम जैसे आप थोड़ी सी कंसेंट्रिसिन में डालते हैं द इसको कुछ इफेक्ट होते हैं वही देखिए अब देखिए इसको मतलब रिजूस करने के लिए जो मतलब एकल्चर या एग्रोगेमिकल था या इन और्गेनिक जो फर्टलाइजर हम लोग यूज कर रहे हैं उसको कम करने के लिए बैक्ति जिसका नाम है रमेश चंदर डागर ये कहां से थे हरियाणा सोनी पत हरियाणा से थे इन्होंने एक टेक्निक्स निकाला या एक तक्निक होचा जिसको ह करते हैं इंहीं त्टेग्रेटट और्गिनीक फॉर्मूंग बिए अंटेग्रेटिटव और्गिनие और्गिनिक फार्मिंग दीया आपकर इंट एक्स्टिक क difा किया है तो आपको 2 दू साब्रेश का आप बेक्रमिक और या हमारम लोग में यह beneficial हो जागा दूसरा डंग मिलता है क्या मिलता है डंग तो professional composting तो इस डंग का आप लोग मतलब bio energy भी मतलब bio gas के farm में energy produce कर सकते हैं या फिर इसको as a organic manure के रूप में यूज कर सकते हैं और इधर जो भी है plants के productivity मतलब इस तरह आप देखेंगे तो जो डंग है डंग का हम लोग energy production में और साथी साथ जो plants है organic manure में यूज कर सकते हैं ठीक है तो ही इन्होंने जो आपको beneficial होगा health के लिए और भी लोगों के लिए मतलब useful होगा दूसरा डंग मिलता है तो डंग आपको agriculture फिल्ड में यूज कर सकते हैं साथी साथ इससे energy मतलब bio gas के farm में energy प्राप्त कर सकते हैं और इन्होंने beekeeping techniques रखी थी मतलब honey bee मतलब honey bee पाला था तो यही देखिए इसमें देखेंगे हम लोग क्या है integrated organic farming it is cycling zero waste procedure अब यह का रहा है कि एक cyclical process है मतलब cycle की तरह चलता रहता है यह cycle की तरह चलता रहता है और zero waste मतलब इसमें जो waste है वो zero रहेगा कुछ भी नहीं बचेगा सब usable हो जागा ठीक है where waste products from one process are cycled in the nutrient for other अब जैसे माली जे यह cycle चल रही है तो जो यह waste बचा है यह किसके लिए जो आगे आने वाला है nutrient इसके लिए फिर यह waste जो बचा है यह आगे आने वाला है फिर इस तरह यह चलता रहता है तो इस तरह आपने देखा कि एक cyclic process है और जो waste बसता है वो further जो upcoming मतलब वो हते हैं consumers या फिर आप बोल सकते हैं जो आगे की process है उसके लिए nutrients का काम करता है तो यह इसने बता है this allow maximum utilization of resources and increase the efficiency of production अब यह क्या करता है कि जो मतलब आपका source है या resource है उसको maximum utilize कर सकते हैं मतलब waste एक दम नहीं जाएगा रमेश चंद्र डागर इनका पूरा नाम है RCD मतलब रमेश चंद्र डागर ठीक है तो देखिए रमेश चंद्र डागर जी है और हमने बता था यह कहां से थे आपको पता होगा कि यह सोनीपत हरियाना से है तो रमेश चंद्र डागर यह farmer किसान थे सोनीपत हरियाना included beekeeping, dairy management water harvesting, composting, agriculture, integrated organic farming मतलब एक चीजी नहीं ने settled किया था उसी के साथ सब का coordination manner में चलता रहा है ठीक है तो देखिए दिखाया गया है आई अब आगे देखते हैं अब देखिए इसमें भी वही दिखाया गया है integrated organic farming में क्या कर रहा है waste and their effects तो वह तो मैं वेस्ट की बात कर रहा था पिछले class में यहां देखिए integrated organic farming अब इसका advantage किया है इसमें help करते हैं और फिर यह inter cropping system crop rotation type का ही system है फिर कुछ बड़े-बड़े पौधे यहां पर आप लगा सकते हैं जिससे इसमें लिखाया कि देखिए इसे आप बहुत ज़्यादा benefit पा सकते हैं मतलब cattle आप अगर रखे अगर पर तो इसे बहुत सी benefit मिलता है तो वह एक integrated organic farming हो जाएगा advantage देखिए advantage of daggers integrated organic farming they support each other and allow an economical and sustainable venture मतलब यह economical बहुत आर्थिक संब्रिध था और sustainable बहुत long मतलब durable था ठीक है no need of chemical fertilizer as dung is used as a manure अब यहाँ पर हम लोग यूरिया या फिर पोटास या फिर डाइ पोटास या फिर नाइट्रोजन यह सब चीजे हम लोग नहीं यूज करते हैं यहाँ पर आपको सीधे डंग जो है उसको खाद के रूप में यूज कर सकते हैं crop waste is used to create the compost natural fertilizer to generate natural gas provides energy for the farm अब उन्हें बताय था कि जो crop waste है मतलब पौदे आपने उगाए हैं अब वो पौदे का तो जो यूज है मनलब fruit अगर मनलब fruit वगर दे रहा है तो उसको तो हम लोग खा लेते हैं या फिर उसको मतलब generate natural gas उससे हम लोग natural gas भी generate कर सकते हैं ठीक है तो यह रहा रमेश चंद्र डागर जो integrated organic farming था उसका डागर has created haryana किसान welfare club to spread information about integrated organic farming इन्होंने मतलब सभी किसानों को जागरूप किया इन्होंने एक welfare बलाए था मतलब एक club था जो हर्याना किसान welfare club था और पूरा information सबको दी है integrated organic farming मतलब सभी को बताईए इसके विशह में इन्होंने एक association बना के सबको spread किया था मतलब सूचनाओं को spread किया तो यह रहा आपका integrated organic farming अगली क्लास में हम लोग radioactive या radioactive waste की बात करेंगे radioactive waste या फिर radioactive waste तो अगली क्लास में discuss करेंगे thank you